इस दरीज से जो लगने समय से इस प्रियास में निरण पर लगे हुए है सबसे पहले यह देखें कि संग्ठन जो है वो क्या होता है क्योंकि हमें यह यह नहीं कहना है है कि संग्ठन खराब है यह संग्ठन खराब है हमें उसके गुरू देखने उसके परणाम देखने उससे हमें यह तैह करना है कि अभी हमें क्या करता है पहले क्या था संथन जो होता है वो मनुस्मर्टी पर आधारित होता है मनुस्मर्टी जो आधारित है वो व्यक्तिवाद पर आधारित है और प्रधानता पर आधारित है उसमें एक राजा होता है एक उसका महामंत्री होता है एक उसका कोशाद्यक्ष होता है एक उसका सेरापती होता है वो दरवारियों की बात माने या ना माने पिर्जा की बात तो बहुत दूर किया है तो है के आंतर इसमें कि राजा ने जो कह दिया राजा व्यक्ति है वो चाहे तो सरकटवा दे वो चाहे तो इनाम में अपनी मालाय उतार के दे या मुगुड दे यह कहानिया सब आपने सुन ना सुने ये मनुस्मर्टी का नियम है कि इस नियम में जो फाइदा होता है वो दर्वार को राजा और रवार कुछ नहीं करता है कोई काम नहीं करता सारी प्रजा उसको लगान देती है उसकी बात मानती है और एगर जुद्ध होता है तो प्रजा में से सैनिक आते हैं वो ही करते हैं वो ही मरते हैं राजा अगर पकला जाता है तो राजा सरग्डर कर देता है राजा को माफी मिल जाती है क्योंकि राजा राजा को कभी काड़ता नहीं ना मारता है यह उसके नियम है और ऐसे नियम है कि जो राज प्रोहि उस उद्देश से के लिए जो बनेगा उसमें एक प्रधान होगा और वो प्रधान अधिकतर लोगों की बोटों से नहीं आता आपने देखा होगा मैंने बहुत सारे संग्ठन देखे हैं जिनमें लोग नहीं चुनते प्रधान को वो एक बॉड़ी बना लेते हैं बहुत ज्य है कि उद्देश से पूरा हो या ना हो जैसे संग्ठन मराया संग्ठन बराबर रहता है उसके लोग बॉर्जथा रहते हैं और बच्चे हमारे पड़े नहीं पड़े अगर नहीं पड़े तो वो और जदा सराब में जुवे में इसमें उसमें चले जाते हैं और वो क्या करता है संख्ठन बाद में कहता है तुवारे बच्चे नालायक हैं हम तो उनको बलाते हैं वो तो आते नहीं वो तो बैठते नहीं हम क्या करें हम क् के पीशे जाएं बहुत सारे एक्सक्यूज निकाल लेता है तो यह परणाली उनकी है इस परणाली से हुआ क्या कि सतर साल में जो हमारी जितने अधिकार थे परणाम देखेंगे और जिन जिन परणामों के लिए संख्थन बने वह परणाम बहुत आंसिक रूप से आए तो है और जो अधिकार हमें मिले थे वह अधिकार चलेगे तो नुकसान जादा हुआ फाइदा कम हुआ फिर वह इखटा करने के लिए बनाये थे अब इखटा करने की समस्या यह है कि जैसे धम के संख्थन है अब धम के मैं आपको दो व्यक्तियों के नाम बताऊं कि एक सुमित् बास नहीं बैठते वह कभी नहीं के यहिंद्ध करतें थो हम अलगा यह रखी हैं ब््रक्तियों हैं नायक नहीं करतें लाद मेरा नहींう सकता को का प्रधान नहीं हो सकता वो संध बनासे संधा चलानी सकता दो मगत więजा और हम् क्या करते हैं हमें पुरानी मानेता हमारे दिमाग में हो कि सुभोण कर सकता तो उनों पैसा चाहिए ले जाओ और प्रूल मालाएं भासने लगे हैं जब्यक्तिक बारे कप market कर जाए तो उसके बाद में सिर्फ गुड़ खा सकता है गुड़ था बाद में लिखा हुआ सामके टाइम थोड़ा सा या गन्य का तस वगड़ा तो वह सारे नियम बताते नहीं है अगर वह सारे नियम बताएंगे तो आपकी मानेता खतम हो जाएगी फिर कोगे आप कैसे गुर आप बचने चाहिए थे विक यह थे और हमारी प्रुबसर में लिक्कति यानी चाहिए थी तो बात करें कि हमारा जो सामाजी संथनों को बड़ा बोलते है वह निसको बनाया साहब सऽताइब शालिश स्यंक्षण बने शाव सिटमने हुए उससी पेंश्षा लोगों एपते कर रहे हो और अलगैर पत्ना में कर रहा है एक अन्दप्रदेस में कर रहें कर रहा है एक आंधरफ़ और पैसा कहा से जाएगा सिर्थму भूल गए आगे सर्च करना भूल गए वो टुकड़ों में बट गए और अपनी पोजिशन को अपनी इस्टेबिलिटी को बचाने के लिए वह बागी काम भूल गए जब आपस में कंप्रिशन हो जाएगा तो तुम लड़ोगे किस से अभी मैं बाम सेफ के अदिवेशन में लुटे का एप अधर मारवा बोलते हैं तो वहां अश्य बाम सेफ यह सिखा धी है कि दुस्मन हमारा ब्रामन है बहुत अची बात है आप ने covered जिका सखाया बहुत अची बात है मकर सारी एनर्जी तुल तहीं बताने में लगा देते हो सोगी सो परशंट से नर्जी दोस्म सत्ता हुन मिनट है मिनट वो दूस्त बताओं ना हमारे दोस्त कौन कौन से हैं अब दोस्त बता संक्षारी कमचारियों से बाखी लोग फोकई सब्सक्राइब कईें चाहिए तो यही थे दोस्मन होरों हो रही किया है कि सारे अलग होने की वैसे नुकसान यह हुआ कि हमारे सारे अधिकार चले गए जो रोहिद वैमुला मरा जब तो रोहिद वह मिला के मरने पे इंडिया गेट पे चार बाम सेफ के संग्ठन संडे को करते हैं वो सब क्योंकि संडिक शुटी होती है एक कौने में यहां एक महां एक महा तो हरे ने बावासाब की मुटी लगिए वो ले रखा फोटो और हरे रहे करें में चारो अलग बैठे हैं यह हमारा क्या बिगाड लेंगे यहां की कोई नी करता है इनके बहुत आते हैं तो तुम्हारे वहां सुनता कौन है तो रोहिद वामुला तो उस दिन मरा जितिन त तुम चारो अलगलग फूटू लेके बैठे उतीन थोड़ी मरा जितनी हैदरावाद मरा और ऐसे ही हमारी जो अभी जो हात्रस के अंदर जो दिल्ली के अंदर जो वहन बीटी को साथ होता है वहां सारे निता अलगलग पहुंचते हैं जगरते हैं फूटू के खिच माने के ल 2024 है खुद ही कनी है कि यहां को रही है क्या आप हमारे बीच में लखी खिच वार हमसे संसाधन ले रहे हो अपनी मर्जी से करते हो हमसे पूछते हो मुंचतम काम आता है यहां यह हो रहा है नहीं हो इसलिए संग्ठनों की जो मानता है हूं जो संग्ठन है जारे में तब की बात थी जब हमें जब तक संग के concept का पता नहीं था अभी तो हमें पता चल गया यह ठीक ऐसे जैसे तंबागों की दुकान पहले होती थी जो लोग तंबागों ख़एते थे पहले तो तंबागों पर तंबागों ख़एते थे अब सिगरट आ गई अब तो ग्रएते में दो दुकान बंद हो गई एक समय तक होती है उसके बाद में मर जाता है ऑदनी मटमे मर जाता है संग पार्टियं pubis ऑने मरता संग जब मरेगा जब आप सारे मर जाओ अगर अगर प्रतिवीपर थे दो संगे तो संग नहीं होता दो संग बन जाता अगर दो व्यक्ति भी जंदा रहेंगे कहीं भी चाहें एक अमरीका में रहें और एक इंडिया में रहें तो अब उनका संग है जैसे इसराइल का संग है इसराइल के अंदर क्या है जो यहुदी है पूरी दुनिया में कहीं भी यहुदी हो वो उनका स्टिजन होता है उनका मे संग है कि हमारा आदमी चाहे कुछ भी करें चाहे हमारा आदमी हमसे लड़े यहां आके कितना ही प्रसंग पूछे चाहे हमें गाली पक्या चला जाए चाहे वह जील में जाके सजा काटे चाहे वह बुराई करें चाहे वह संग घात करें उसको संग सजा भी दे तो भी वह रह उसमें सारे संग्ठन आ सकते हैं मर किसी संग्ठन में संग नहीं समा सकता तो संग्ठनों के लिए अगर वो काम करना चाहें तो कर सकते हैं मगर संग्ठन काम कैसे करेंगे एक ही चीज के बी संग्ठन कैसे काम करेंगे वो तो आपस में लड़ेंगे उनमें तो आपस में जूतम पत्रम रहेगी तो वो एक साथ इखटे नहीं हो सकते मगर संग सबको इखटा कर सकता है इसलिए संग की जो कलपना है और संग की तो बावा साब ने भी जब हमको यह अलग-अलग संस्थाइं दी थी तो यह नहीं का था कि इनके टुकड़े करते जाना टुकड़े करते जाना कहीं लिखाओ तो बता दो आपने उनके टुकड़े भी ले कर दिए उसके बाद उनको justify आप करोगे तो अपनी मौत के परवाने पर खुद sign करोगे और अगर ऐसे समझ में आता है कि जिस बाप के चार बच्चे होते हैं वह अपने चार बच्चों को अलग-अलग कर दे और उसके बाद को justify कर ले कि मेरे चारों बची अलग अज्चा काम हो आगर किसी बाप के चारों बेटी अलग हो जाएं और अच्छा काम है तो हम मान लेंगे कि हमारे हजारों जो संग्ठना अलग हैं वो लोग इखटे हैं तो वो सारी चीजें आपने करके चलनी हैं उससे फायदा होगा अभी जो समर्शंग का जो concept है यह पुराना है बहुत ज़्यादा पुराना है मगर एक साथ निकल के आया है इसका अगर समझ जाएंगे इसका प्रचार करेंगे इसका प्रचार करेंगे इसको बढ़ाएंगे इसको करेंगे इसको फील करेंगे इसको महसूस करेंगे इसकी प्रक्टिस करेंगे तो आपके बच्चे बच सकते हैं बच सकते हैं बचने की गारंटी नहीं है गारंटी इसलिए नहीं है क्योंकि पूरी दुन हमारी population की ओनको जरूट नहीं है, हमारी जन संख्या की उनको जरूट नहीं है, क्योंकि जो काम मनुष से पहले करते थे, वो सारा काम अभी मशीन करती है, सारा काम मसीन करती है, यहां तक जनाई भी करने वाली मशीन आ गई है, जो चछते हैं जो मकाल बनते हैं उंकर बनने लगें कि आपने देखा होगा पुल कीटनी जल् де बन जाते हैं आज अब ने काम करती हैं हर चीज़ ने आ गए तो हम क्या करेंगे यह कोई काम नहीं है जो हाथ से था मसीन द करती एंजीनियर और 50 लाग में बनेगा और वो भी आप मिलेना आपको क्योंकि प्राइविट होगे और आप अगर महां से अपना घर बेच के पड़ भी लोगे तो आपको नौकी ना दे क्योंकि प्राइविट होगी है सारी खेत हमारे पास है नहीं दुकाने बैपार हमारा जा चुका है नौकरियां हमारी प्राइविट कर दी है या डिपार्टमेंट सारे बेच दी है तो जो जिस व्यक्ति के पास में काम नहीं होता वो मर जाता है काम जिंदा रखता है काम नहीं होगा तो क्या खाएंगे बच्चे और क्या पिएंगे और कौन देगा अच्छा महंगाई बहुत तेजी से बढ़ रही है और अभी महंगाई और बढ़ेगी पैट्रोल डेड़ सो रुपे जाएगा हमारा मिलना जुलना जुलना ये भी काम हो जाएगा क्योंकि इतना पैसा हम खर्च नहीं कर सकते कि कार में आन इस पार लाख लोग मरें और हमारे मरें उनके तो बच गए हैं तो रोजगार नहीं मिलेगा दवाई नहीं देंगे काम नहीं मिलेगा तो हमारे ने और अगर हम इक ह्ट काने है यह जिद्ध है जिंदा रहने की सो च्ने की इस लिए सेख़ड़ों करें संग्धन बड़ाया है संग च्होटा कर दो तीन साल की बात दो तीन साल में बहुत वहन करें ब्रय है लिए 22 के अंदर जो अंदर जैसा सोचरे हमें इसा कुछ कर लें आने वाली है उनके पेट भरे हुए हैं उन्हें को फर्ग नी पड़ता है उनकी सब चीज़ त्यार है और चौविस में आप किसी को छू नहीं सकते तो लड़ना हमें है भी नहीं बस हमको संगर्स करना जो बावा साब ने का है अभी संविधान जिंदा है अगर हम और चली क्या चलती है के लिए वावसाब कर शनक साथ में अगर संग उनके साथ में होता कोई हमें गाली बग देता है कोई गरिमा नहीं है को सुनता नहीं ना को सुनता मगर जैसे आप खटे हो जाओगे अभी बाजी प्लट सकती है इसलिए सही समय पर संग निकल के आ गया बहर संग में सारी चीजे वहीं है आप इधर खटे होते चले जाओगे उधर बच्चे हमा साब आपको खींच के लेका आये थे कोई और प्रसंद हो किसी का तो पूछ ले आप इसी के मन में कुछी किया साथ जी सार आपके कदन से मैं स्यामत हूं लेकिन प्रश्ण ये है कि अब तक हम संग्खनों में बटे पड़े थे आप इनको एक जिर कैसे लाएंगे कि के हमने कोशिस की थी हम बहुत सारे लोग है जो सोच जो हैं कि हम को उकाटा होना और यहाँ हमें कोई आम आदमी आप ऐसे नी मिली जो यह क gagn रहग हर्म हर आदमी हमे आज सक जैनि मिल सिर्फ नेता को छोड़के नेता नैं ये तो कभी पर उनको ने नेताओं को इखटा किया दिली के अंदर आंदर भावन के अंदर तो उनको एक लाइन का एजन्डा है कि आप सब को चोदे अक्टूबर 2020 कि यह डिक्रेशन करनी है कि अब हम सब एक हैं और हमने उनसे यह निवदन किया कि बावा साब का जरन दिन अगर तुम्हें इखटा नहीं मना सकते तो कम सकते उनके बड़र दिन पर खटे हो जाओ 6 दिसंबर को भी कि हम इखटे नहीं होते जाता सब जिनको तुम दुसमल कहते हैं उनको तो पता है कि तुम तो अपने बावासा उसको मीस भी सियह मांते हो उसके मरद लिक्रत नहीं हो latest कृ तो वह जितने लोग आयों के ऍhipsक्टिंग हमारे पास अगर वो पपलिक से कह रहे है कि तुम हमें बताव के हमं मैं से निता कौन होगा क्योंकि उन्हें पता है कि 50 में 50 में उनमें कोई नेता मनने वाला नहीं उनको उनकी सभी अलग खराब है और पब्लिक की दिक्कत है कि एक को नेता मनने तो 49 यह कहांगे अच्छा अब मैं अपने गुलामों को लेका लग जाता हूं अब देखूंगा कैसे बात बनेगी तो व बचने का तरीका है कि हम खुद इखटे हो जाएं तब यह घटना घटी दो अपने लट दो सारी लोग अपने फिखट्य और बुद्ध को यह कहता आता कि अगर मेरे को देखना थो धंम को कुछ नहीं भी तो अगर तुमको भचना हो तो समिधान को देख लेना तो सम्रीदान ही यह कहता है कि 51% मेरे पास इखटे हो के आओगे तो बताओं मेरे आगा मैं क्या करूं आपके लिए यह कहता ना सम्रीदान एकहत एक सम्शन पर शमविदान यह हैxic현 कि यह तो हमारे बना हुआ हमारी बना हुआ है हमारaving निये बना हुआ हमारा है तो हमको सर्फ percent भान है तो जैसे दो प्रे ना ना कोई ग्यापन्द गया ना कुछ गया सरकार की अलत खराब हो गई। उर्सकार ने चाल चली और जहां जहां सब्होच consistently को करने की जूटे उनको फ़सानी को चीबूर पिर भी हम तूटे नहीं। और आखिर में वो पन्ना उनको जोड़ना पड़ा, संविधान वो जोड़ना पड़ा, और आगे के लिए उनको ये समझ में आ गया, कि अगर ये दुवारे खटे हो गए, तो जो जो संविधान में बाबा साब चाहते थे वो भी आ जाएगा, तो अब क्या है, कि नेताओं को तो सिर्फ आप रिक्ष्ट करते रहो, कि भाई इखटे हो जाओ, उनको नाराज मत करो, क्योंकि वो भी समझ संग के मेंबर है, बाकी लोगों को ये समझाते रहो, कि भाई अपने नेता को बोलो इखटा हो जाए, और नहीं तो तुम तो इखटे हो जाओ, तो अगर हम सब खटे हो जाते हैं, तो नेता तो अपने आपा जाएंगे, नेता हम से हैं, हम नेता से नहीं है, नेता हमें चंदा नहीं देता है, नेता को चंदा हम देते हैं, नेता हमें नेता नहीं मानता है, हम उसको नेता मानते हैं, तो हम उसकी पबलिक हैं, हम उसे नेता मानते हैं, त उसका फरक दिखाई दे रहा है कि आज हरा आत्मी जोड़ने जोड़ने की बात कर रहा है तो हमने देखा कि यह क्या चालाकी कर रहे हैं तो वह यह कह रहे हैं जोड़ो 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 कर रहे हैं वह जोड़ो जोड़ो नहीं कर रहे हैं उन्होंने जोड़ो जोड़ो मैं आ रहा है कि लोग हमारे खिलाफ होते जा रहे हैं अगर हम जोड़ेंगे नहीं यह बाइस का लेक्षन हो जायाएगा जनवरी फरवरी में उसके बाद में उत्तर प्रदेश के सब लोगों को समझ में आ जाएगी कि बिना जोड़े हमारा कल्यानी होगा अभी एक उमीद बाकी कि इसको कोगे फिर वीदा पीपुल तो है नहीं फिर तो पृज़ा हों गहीं हम और कोई निए सुनता फिर आपको स्षण को जाना पड़एगा ऐसा योग आंदरन करना पड़ेगा फिर जिल भरों करना पड़ेगा फिर सत्य गरा करोगे तुम ऐसा करो देश चोड़ो ऐस इसके लिए त्यार रहो को जादा करना आंगी वहां तक दिख्कत ना मेरे पास में बहुत है जाजाद बहुत है है पासर हो गया वहाँ ऐस। आय। बहुत है मैंने कुछ काम खोल लिया है। तो समराइट असोख के सम्हें मेरे तो हम राजा थे था ही सारी एंडेश्ट्य हमारी पड़े वह नहीं थे तीसरी पीडी में जाओगे पड़ा हुआ नहीं मिलता कोई हमारा तो जब सब कुछ हमारा था जब तब जा सकता है तो अब तो महगाई बहुत ज्यादा अब तो बहुत तेशी से चला जाएगा रूटी तो खाओगे जब रहोगे घर में कपड़ा तो आओगे तो जाओगे, सास तो लोगे, पर दीद्रे खर्च हो जाएगा, मिलेगा है नहीं खतम हो जाएगा, फिर क्या करोगे, किसी का छीन होगे तो जेल में डाल देंगे, काम कोई देगा नहीं, पढ़े लेखे होगे बहुत, अपने घर में बैठना पढ़े लेखे, कोई पर देश में अब सम्विधान तो भी नहीं मिलेगी नोगरी क्योंकि आरक्षन तो खतम है तो कहते हैं तो पूरा मिलेगा आरक्षन तो आपका अगर आपको 14% से 24% चींगे तो ले लो हम तो आपको 14% मगर नौकरी कहां है वो डिपार्टमेंट ने सारे बेस दिये तो काNEan के हतियार हमारे पास सचपि और कोई नहीं है जिसको जल्दी higher जिसको जितनी जल्दी Summen आजाता है वह अपने बेटों को अपने पोतों को अपनी बिती गोपि पोती बेए जिसको नहीं सब्सक्षर्ण के बहुत बड़ी आं आपके म मिलते हैं उनको खैजि नहां क तो बहुत लंबा टाइम है, दस साल के बाद ये सकल दिखाएते दे जाएगी, ये बुड़े सुले तो सब मर जाएंगे, उनके बच्चे सब जटकेंगे, यहांगर कुछ नहीं हुआ, बावा साब का माल खाया, और याद नहीं किया बावा साब को, बावा साब की बात नहीं जोड़े हैं, यही परसर है आपका, देखे, दरसल क्या है कि जानकारी ऐसी चीज होती है, जो चली जाए तो हम टुकड़ों में बढ़ जाते हैं, और आज आए तो हम टुकड़े हमारे खतम हो जाते हैं, ओबीसी, ऐस्टी, जो सब्दे वो अभी के हैं, और अगर आप उन और फिर वहां से आरम करेंगे, तो आप यह पाएंगे कि बुद्ध से पहले भारत में, ना कोई बुद्धिष्ट था, ना कोई जैन था, क्योंकि जो महारविश जैन थे, वो 19 साल बड़े थे, उसके बाए जब आगे चलेंगे, तो बुद्ध की फिलोस्पी आती है, फिर एक ब्राहिम थे, यहुदी थे, उनसे हो किस्टन बने, वो किस्टчто는 यहाँ आई, बहुत बाद में आई, और जो मुस्लिम है वो 14 साल पराने है। सिकार novगा बाठ है और जो सिक्ः मेरे वो 5 साल पराने हैं, बाकि जो संथ हैं, जो रवीदास हमेरे, कवीर तास हैं, यह 40 सारे सारे समन्ण हैं सारे समन्द का मतलब है भारत में बहुत लोग है जैसे साक्य मानते हैं मौरिय मानते हैं यह जो लोग है यह बुद्ध के फॉलोवर हैं मगर अभी ये बुद्द को ले रहे हैं पूजा के रूप में नहीं ले रहे हैं आप उनको जानकारी दोगे तो आप अपनी गंदगी अपने दिमाग से साफ करो जो उन्होंने डाल लखी है आप जब यह कोगे हम समण हैं तो समण करते हैं आपका मनोगल सामियाब रहते हैं कि हम संग हैं तो वो लोग आपसे पहले दावण करेंगे और वर कर रहें वह क्लें वो जो होता है कि तुम हमें सो सब्पोर्ड करो हमें क्या मिलेंगा मगर उने वह सामाज饥 है उसमें नहीズ पार नही हैं आप स्रिव जानकारी उन तक पौहँचाते रहो, के सारे संर्थे, सारे स्र्मर्थे, सारे संर्थे हम भी संन हैं, तो समल् closest करते करते, और अगर ना भी खड़ा हो तो आप 22 करोड़ो 26 करोड़ो जो हम लोग है अगर आप इनको इखटा कर लोगे पॉलिटिकल पावर के लिए बता रहा हूं आपको तो भारत के जितने भी लोग हैं उनमें सबसे पहले वंबड़ आपके पास आएगा वो आपके परूम है वो सबसे पहले आपके कहेगा आपको आपको उसकी जरुत नी पड़ेगी फिर जिनों ने धर्म परविवर्तन कर लिया है वो लोग प्रताड़ित हैं वो लोग आपके पास आजाएंगे उनकी संख्या भी बहुत ज्यादा है और 30% से उपर जिसकी संख्या हो जाती है उ आपकल उसके लोग कूद कूद के बाहर जा रहे हैं यानि वो अपने लोगों को नहीं रोक पा रहे हैं वो इधर जा रहे हैं तो उसकी दिक्कत ही है कि वह जानकारी का जो अभाव है वह अभाव उनके पास बहुत जदा है उनको समझाया गया इंटरवल के बात से उनको सम मिलेगा विल्कुल हाँ हाँ सुरामीरी नज्ची पम्माडपकान वेर मनी सिखाप दिंग समॉधियामी सुरामीरी नज्ची पम्माडपकान वेर मनी सिखाप दिंग समॉधियामी चुरा मेरे मज्जिपम्म अड़क्तानों वेरमनी सिखापदिं समोधियों आमी पूधं सरनं ब्रच्छावी लम्मं सरनं ब्रच्छावी संगं सरनं ब्रच्छावी पानाति काता विरमनी सिखापदिं समोधियों आमी आधिन्न दाना विरमनी अटिर नप्रच्छावी ब्रच्छावी ब्रच्छावी लमं शच्तानों, आमाया विरमनी सिखापदिं समोधिग मुझे था एंप उन याश्चावी लम्मं काता विरमनी ब्रच्छावी लम्मं